किले के उत्तरी हिस्से की तरफ जब हम बढ़ते हैं तो हमें वैसे ही दरवाजे दिखाई देते हैं जैसे उस समय रहते होंगे। लकड़ी के बने हुए मजबूत दरवाजे, जिनमें आगे और पीछे कीलों का और बड़े-बड़े एंगल्स का सम्मिश्रण किया गया है। थोड़ा और आगे बढ़ने पर एक ऐसा स्थान मिलता है जिसे राजा ने अपने मनोरंजन के लिए बनवाया था। इस किले से लगभग 800 मीटर की दूरी पर रानी साहिबा का महल है। यह महल दो मंजिला है और लगभग 2000 स्क्वायर मीटर में फैला हुआ है। एएसआई द्वारा इसे संरक्षित किया गया है। इसके अंदर जाते ही सबसे पहले हमें एक मूर्ति दिखाई देती है जो खजुराहो के मंदिरों से ली गई प्रतीत होती है। इसके सीढ़ियों के ऊपर शानदार नक्काशी की गई है। यद्यपि अब इसे म्यूजियम में तब्दील कर दिया गया है। और अंदर पहुंचते ही हम देखते हैं कि विभिन्न प्रकार की प्राचीन कलाकृतियां यहाँ विद्यमान हैं। बहुत सारी पेंटिंग्स रखी हुई हैं। उस समय के अंग्रेज शासकों द्वारा, अंग्रेज अधिकारियों द्वारा रानी के बारे में जो कुछ कहा गया वो सब संरक्षित है, लिखा हुआ है। प्राचीन काल के या उस समय के बहुत सारे हथियार, कौन-कौन से हथियारों का प्रयोग होता था, छोटे बड़े हर प्रकार के हथियार यहाँ आपको मिल जाएंगे। पूरे किले के मध्य में एक बहुत बड़ा खुला स्थान है जो उस समय रानी के बैठने और आनंद लेने का स्थान हुआ करता था, जिसे आज एक छोटे से पार्क में तब्दील कर दिया गया है। घास लगा दी गई है, लोग आते हैं, इस स्थान को देखते हैं। इस किले का लगभग आधे से अधिक हिस्सा एएसआई के द्वारा अपने पास रख लिया गया है और वहाँ किसी को जाने नहीं दिया जाता। थोड़ा और आगे बढ़ने पर इस किले से लगभग दो किलोमीटर की दूरी पर राजा साहब की समाधि बनी हुई है, जिसे राजा साहब की छतरी कहा जाता है। ये स्थान महारानी लक्ष्मीबाई ने महाराज की मृत्यु के उपरांत उनकी समाधि स्थल के रूप में बनवाया था, जहां स्वयं जाया करती थी। उस समय के लोग श्रद्धांजलि देने जाया करते थे और अब तक ये सिलसिला जारी है। इस समाधि स्थल के ठीक सामने दक्षिण दिशा की ओर माता लक्ष्मी का मंदिर है। ये माता लक्ष्मी उनकी कुल देवी मानी जाती हैं। इनकी प्रतिदिन रानी साहिबा और राजा साहब जब तक जीवित थे प्रतिदिन इनकी पूजा अर्चना की जाती थी। आज भी ये संरक्षित है और पुराना राजसी ठाट बाट यहाँ दिखाई देता है। मंदिर जमीन से लगभग पंद्रह से बीस फीट ऊंचाई पर है। इस पूरे नीचे के स्थान को एक हॉल में कन्वर्ट कर दिया गया है, जहां किसी को जाने नहीं दिया जाता। ऊपर माता लक्ष्मी का स्वरूप देखकर दिल खुश हो जाता है। बहुत शानदार मंदिर बनाया गया है। इस यात्रा को पूरा करने के बाद हमने अपनी बाइक बढ़ा दी खजुराहो की तरफ। खजुराहो एक ऐसा स्थान जिसके बारे में ये कहा जाता है कि ये न सिर्फ कलाकृतियों बल्कि ऐसा केंद्र कहा जा सकता है जो आपको भोग से योग की तरफ ले जाता है। अगले वीडियो में आप देखेंगे खजुराहो।